करनाल की सेक्टर 12 में जेबीडी समाच कल्यान समीती की और से चलाई जा रही आपकी रसोई कारेक्रम में लोग उटसा पूर्वक पहुंचकर नाश्ते पानी का अनंद उठा रहे हैं जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने पहुंचकर 10 रुपे में नाश्ता किया और जेबीडी समाच कल्यान समीती की और से चलाई जा रही स्कीम की सराहना करते हुए हम आपको बता दें कि जेबीडी समाच कल्यान समीती की और से 10 रुपे में नाश्ता अपलब्द करवाने के लिए करणाल के सेक्टर बारा द्वारा पार के समीफ अपनी रसोई चलाई जा रही है जिसमें बड़ी संख्या में लोग पहुंच कर इसकारिक्रम का अनंद उठा रहे हैं आपकी रसोई में बड़ी संख्या में लोगों ने पहुंच कर नाश्टे का लुफ उठाया और कहा कि जेबीटी समाज कल्यान समीती द्वारा बहुत अच्छा प्रयास है जिससे जरूरतमन लोगों को ये दामत के साथ सस्ता नाश्टा उपलब्ध होगा उन्होंने कहा कि जेबीटी कल्यान समाज समीती द्वारा चलाई जारहे इस रसोई में पॉलितीन उन्मुक्त अभियान को भी सपल बनाने के लिए संदेश दिया जा रहा है इस मोके पर जेवीटी कल्यान समात समीती के सदस्यों ने कहा कि उनका प्रयास रहेगा कि इस रसोई में कोई भी प्लास्टिक की वस्सू प्रयोग ना की जाए और लोगों को भी पॉलितिन उन्मुक्त करनाल बनाने के लिए प्रेरित किया जाएगा गौरतलब है कि जेवीटी कल्यान समीती द्वारा मुखे मंत्री द्वारा चलाई जा रही अंतोदे योजना से प्रेरित होकर कारेक्रम शुरू किया गया है जिसमें जरूरतमन लोग केवल 10 रुपे में सस्ता ब्रेकफास्ट खा सकते हैं इसके अलावा भी जेवीटी कल्यान समीती द्वारा परियावरन स्रंक्षन के शेत्र में पोधर ओपन के लिए लोगों को जागरू किया जा रहा है यहां बाइस सितंबर 2019 बिन रभी वार को राज गरामा बैंकेट हाल में एक रक्तदान शिवीय का योजन किया जा रहा है बारिश भी थी आज बारिश भी थी आज बारिश भी थी आज बारिश भी थी और उसके वाव्चूर की जगा भी नहीं सुनी हमने इसके वाव्चूर की आप देख रहे हैं बड़ अच्छा लग रहा है लोगों को ऐसे ही लिटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर स्लिक कर बेल आइकोन को दबाएं कर दो जब सब्सक्राइब बटन पर स्लिक कर दाल रहे हैं पर सब्सक्राइब में में अपन पर समीजड़ बटन knockवका देख लिए लिए रहे हैं अंप thế geschू